पुस्तक स्रद्धे मोहनवागवज्य और इस पुस्तक के लेखक द्वय मेरे मित्र त्री उदय माहोरकर जी स्री शुरायू पंडिज्य यूम रूपा पुब्लिकेशन के पुब्लीशर त्री कपीश जी महरा इस सभादार में उपस्थित सभी सम्मानित देवियों यूम सज हम सब यहां पर प्रखर स्वतंता से नानी और प्रवल रास्टवादी है स्वाथंद्रवीर सावरकर के जीवन पर लिखी एक पुस्तक का विमोचन करने के लिए एकत्रित हुए है मैं कह सकता हूँ इस पुस्तक के बारे में यह पुस्तक बहुत ही परिश्रम और सोध के बाद तैयार की गई है मैं इस किताब के लेखक तरी उद्रे माहरकर जी और साथी साथ उनके साथी लेखक चुड़ाई पंडिक जी को इस प्रकासन के लिए अपनी हार्दिक बढ़ाई भी देता हूँ और भविश्य के लिए मैं अपनी उन्हें हार्दिक शुक्तामनाई भी देता हूँ उद्रे माहरकर जी को जो हम केवल एक वरिष्ट पत्रकार के रूप में जानते थे राइनेटिक विशलेशक के रूप में जानते थे प्रजबाचाली लेखक के रूप में जानते थे लेकिन जिस तरीके से उन्होंने ये पुस्तक लिखी है मैं कहता हूँ वेल रिसर्च ये पुस्तक महरकर जी ने लिखी है तो मैं समझता हूँ कि शायद इसके बाद लोग आपको एक प्रामारी कितिहासकार के रूप में जानेंगे, ऐसा मेरा विश्यास है, बीर सावरकर जी जैसे रास्ट चनायक के बारे में पढ़ना, समझना और लिखना कोई, यह आसान बात नहीं है, बीर सावरकर के जीवन के इतने आयाम है, इतने आ ऐसा मैं मानता हूँ, पर माहरकर जी को मैं बढ़ाई देना चाहता हूँ, चुराई पंडिक जी को, इनको भी, कि दोनों ने नो सिर्फ इस काम को सफलता पूर्वक पूरा किया है, बलकि एक ऐसी किताब उन्होंने लिखी है, जो सावरकर के जीवन से जुड़ी ब्रांतिय को नो सिर्फ दूर करेगी, बलकि उसे सही रूप में प्रसुत करने में भी अपनी महत्वण भूमिका का अंदरवाद करेगी, एक कहावत है, जब तक शेर अपनी कहानी खुद नहीं कहता, तब तक शिकारी महान बना रहे है, और वीर सावरकर जी के जीवन के कहानी बड़ ऑप फ़वित हैं, अत्यवा एक खास विचारधारा के लोग थे, इज़न हमारे रेश में एक बना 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 का बीर सावर करके जीवन यात्रा को, उनकी विचारधारा को नो तो वी तरीके से समझ पाया है और नो उनकी देशवक्त उनके महानव्यक्तित को समझने की उनन पर मुझे बहुत खुशी है कि पिछले कुछ वरसों में वीर सावरकर जी के जीवन पर कुछ लोगों ने बहुत एक कड़ी मेहनत किये हैं अच्छा शोध कारे भी किया है और एक इमानदार विसलेशन दून होने किया है जिसका नतीजा यह है कि आज वीर सावरकर के जीवन पर कुछ अच्छी और सोध परक किताबें हम लोगों को पढ़ने को मिल जाते हैं और मैं आसा करता हूं कि यह किताब भी इस त्रिंखला में एक वैलेबुल एडिशन बनेगी ऐसा मेरा विश्वास है और मैं मानता हूं कि जो हमारे रास्पनायक हैं कि व्यक्तित्व और कर च्थित्व को लेकर आप एक वाद पर्टिवाद हैं यह तो कर सकने देफारंश जापो फीनन्पी है मगर उन्हें एक है दृष्टि शे देखना कि कि इस्मे कि सुछन में इसे अशित नहीं कहा जा सकता कि कि इसी पी सूरत में इसे नियाय संगत नहीं माना जा सकता वीर शावर्करजी एक महांब स्वतंता सेनानी थे इसमें कहीं दोमत नहीं है उन्होंने किसी भी विशारध रखुर्ण के स्चस्में से देखकर रास निर्वार में उनके योगदान को अंदेखा करना अपमानित करना यह कैसा काम है जिसे मैं मानता हूँ कि कभी माफ नहीं किया जा सकता है और वीरिस आवरकर भारत इत्याद के महानायक थे हैं और भविश्य में भी वह महानायक रहेंगे इसे कोई रोप नहीं सकता है आप खुद सोचिए कि देश को आजाद कराने का उनका इरादा कितना मजबूत रहा होगा कि अंगरेजी हुकुमत ने हैं उन्हें एक नहीं बलकि दो-दो बार आजी वन कारवास की सजादी थे ऐसे प्रखर रास्तवादियों देश भक्त के उपर सवालिया निशान लगाने की कुछ लोगों की विशेश बिशारधारा से प्रभावित होने के कारण की जाती है तरद्य अठल भी हारी बाज पर ही नहीं ने बीर सावरकर जी के बारे में उन्होंने कहा था सावरकर का मतलब यह होता है तेज सावरकर का मतलब यह होता है त्याग सावरकर का मतलब यह होता है तक सावरकर का मतलब यह होता है तारूने मैंने कभी भी शावर कर जिने यह नहीं कहा कि हमारी बातों को आप मानने के लिए मजबूर हो किसी को कमपल किया हो नहीं डिशक्सम्स में तर्क में भी शावर कर जी का विस्वास रहा है ऐसे भी द्रिश्टांग पढ़ने को मिलते हैं उन्होंने कहा था अटल विहारी बाज पेही ने शावरकर एक व्यक्ति नहीं है एक विचार है वो एक शिंगारी नहीं है वो एक अंगार है वो सीमित नहीं है बलकि वो एक दिस्तार है यह अटल विहारी बाज पेही ने शावरकर जी के बारे में कहा डेवियो सैजनो वीर सावर कर एक प्रकर क्रांथ कारी थे भारती विशार के साथ था तो ये पश्मी क्रांथियों और क्रांथिकारीों के विशार से भी प्रभावित थे शायर आप मेंसे कुछ लोगों की इस बात की दानकारी होगी कि मेजनी और गैरी बॉल्डी जैसे इटलियन करांतिकारी वीरों के विचारों का उन पर एक बहुत ही असर था और वे मानते थे कि भारत को आजाहत कराने के लिए ससस्तर कांती का भी विकल्ब खुदा रहना चाहिए था यह बहुत यह सपष्ट सोच वीर साबर करकी थी और इस दिश्चे उन्होंने मित्र मेला अभिने भारुट सोसाइटी का गठन किया ताकि वो अपने जैसे अन्ड करांतियों के साथ भी वा काम कर सकें कुछ लोग वीर साबर करको नाजी वादी और फाशी वादी होने का अरूप लगाते हैं खास्त तोर पर वे लोग इस प्रकार का अरूप लगाते हैं जो मार्क्स वादी या लेनर वादी विचारों से प्रभावीत रहे हैं या आज भी है सचाई यह है कि वीर साबर कर हिंदुत के विचार को मानते थे मगर नो तो वो हिंदु वादी थे न फासी वादी थे न नाजी वादी थे बलकि वे सीधे सीधे यथार्थ वादी थे और राश्ट वादी थे अपने भाश्रों में और लेखन में उन्होंने बहुत विश्टार से अपने विशारों को बहुत ही बेवाकी के साथ उन्होंने रखा है ज़री हम उन्हें पढ़ें तो पाएंगे कि वे उस वक्त मौझूद हर तरह की वे अस्था की चर्चा जरूर करते थे वे बोल्सेविक रेवलुशन की भी बात करते थे तो डिमोक्रेशी की भी हेल्दी डिमोक्रेशी की भी बीर सावरकर जी चर्चा करते थे सावरकर के लिए रास्थ कोई एक राई नहीं थी केवल एक पोलिटिकल इंटिटी नहीं थी बलकि एक कल्चरल इंटिटी थी एक सांस्कृतिक एकाई थी उनका विचार था कि सांस्कृतिक समानता है रेश्ट के रास्ट के निर्माण में रास्ट वाद की भावना को मजबूत तरने में बहत मुण भूमी का निभाती थी यह उनके असपष्ट सोच थी उनके लिए एक आदर्स राज्य और सरकार वो था जहां नागरिकों के भी सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान के आधार पर कोई भेदभाव न हो यह वीर साबर करदी का विचार था साथियों हमें वीर साबर करके हिंदुत के विचार को गहराई से समझना होगा और उनके लिए हिंदू सब्द एक या पंथ या मजहब से जुड़ाना होकर भारत की जियोगरिफकल और कल्चरल आइडेंटिटी से जुड़ा हुआ था और उनका हिंदुत का विचार सांस्कृतिक राष्टवाद की विचारधारा से जुड़ा हुआ था जो यह मांता था कि सिंधु के इथ पार रहने वाले हिंदू हैं और यहां की संस्कृति भी हिंदू है जो लोग इस भारत भूम के अपनी पुंड भूमी पित्र भूमी या मात्र भूम मानते हैं वे सभी हिंदू हैं यह सावरकर्जी का विचार है चाहिए वे किसी भी मानते हो यदि उनकी डिस्ता भारत की संकृतियों थारों में है तो हिंदु यह उनकी देखती संस्कृत हैं लेकिन इस सोच पर भी बहुत सारे लगों को आपत्य अपत्य होती है आपत्य किसी को भी हो सकती है लेकिन बीर सावरकर जी कि इन सब सारी विशारों के कारण जी हो उनसे नफरत करना मैं समझता हूँ इसके ओचित को कोई सी कारण नहीं करेगा साथियों सावरकर के लिए देश सबसे पहले था वे बड़ी बेवाकी साथ कहते थे कि भारत का किसी भी देश से संबन इस बात पर नर्वर करना शाहिए कि हमारे रास्टी हित और सुरक्षा नीट के वो कितना अनकूल है यह कैशी शरकार है इससे कोई फरक नहीं पड़ता है वे तो यहां तक कहते थे कि दूसरा देश भारत के हितों के अनकूल हो और वह जब तक वह अनकूलता बनी रहे तभी तक वह हमारा मित्र है यह कैसा प्रग्मेटिजम है जो आज की दुनिया की डिप्लमेशी की एक नई करेंशी है इतले मैं यह मानता हूँ कि वीर साबर कर वीश्वी सताबदी के भारत के सबसे पहले और सबसे बड़े में जनता के सामने रखा है और सावरकर के खिलाफ जूट फैलाया गया बार बार यह बार ऐक वात कही गए कि उन्हों हमेक्षी सरकार के सामने अने को मर्षी पेटीशन फाई कि है लगिस अच्जण है कि मर्शी पेटिशन नोंने अपने को रिहा किया जाने के लिए नहीं फाइल की थे सामानतिया जो एक कैदी को पूरा अधिकार होता है कि मर्शी पेटिशन फाइल करना चाहिए तुछ कर सकता है महात्मा गांदी नोंने कहा था कि आप मर्शी पेटिशन फाइल करो महात्मा गंधी के कहने पर Coast trader की था और महात्मा गंधी ने अपनी तरफ से यह अपिल की थी उन्होंने कहा था यजिसे हम शांति पूर्णत तरीके से आजादी आदली हासिल करने के लिए आंदूलंग चला रहे हैं वैसे ही सावरकर्जी भी आंदूलंग चलाएंगे यह बात महत्मा गांधी जी ने कही थी लेकिन उनको बड़नाम करने के लिए इस प्रकार की कोशिश की जाती है कि मर्ची पेटिशन फाइल की थी उन्होंने शमा याच ना मांगी थी अपने रिहाई की बात कही थी यह सब चारी बातें बे बुनियाद और गलत हैं साबरकर ने भारत के लोगों को गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए प्रेरित किया था उस समय देश में प्रचली छुआ छूट की कुपर्था के खिलाफ उनके विचार और कारिय दोनों ने डाक्टर अमबेडकर को भी प्रेरित किया था उन्होंने हमेशा सहबोज अंतराज्जी और अंतराश्टी विवाह और विदवाव विवाह नारी शिक्षा मंदिरों में सभी जातियों के प्रवेश के लिए लड़ाई लड़ी है वे सही माइनों में एक सोसल रिवालिवस नहीं थे राष्टवाद सावरकर की विचारधारा का अभिन अंग था पर मानोता उसका आधार था भारत को साथियों भारत को सामरिक और सामस्कृतिक रूप से एक जुट रखने में उनका प्रयास कभी भूलाया नहीं आ सकता लेकिन कुछ लोग तो इस सीमा तक नफरत करते थे मुझे याद है कि 2003 में भारत की संसद में एक वीर सावर करके चित्र का अनावरन होना था बहुत सारी राजनितिक पार्टियों ने उसका वाइकॉट किया केवल पूरो प्रधानमंत्री क्षंदर शेखर जी उसका अरकम में सम्मिलित हुए थे ऐसे ही पोड़ ब्लेयर में जब एक प्लाक लगवाया गया था तो दूसरी सरकार ने आने के बाद उस प्लाक को जो हटवा दिया इस सीमा तक नफरत आप लोगों को इस बात की भी जानकारी होगी कि जब 1942 में कांग्रेश राइट अफ सेल्फ डिटर्नेशन के प्रस्ताओं को पारित किया तो वीर साबरकर ने उसका मुखर विरोध किया क्योंकि वे जानते थे कि इसका क्या दूसर परिणाम होगा उची साल कांग्रेश ने यह प्रस्ताओं भी पारित किया था कि अंग्रेश भारत शोने मगर उनकी फोग यहीं रहेगी इसका भी साबरकर ने डट्टर विरोध किया था मैं मानता हूँ कि उदे माहरकर जी और चिरायू पंडे कि यह किताब वीर साबरकर के नई और सही रोशनी को नई और सही रोशनी में देखने में हम सभी की मदद करेगी मेरा सबस्ट मानना है कि साबरकर एक व्यक्ती नहीं थे वो विशार थे जो उनकी मृत्यू के इतने साल भी जाने के बावजूद भी आज भी जिन्दा है और जैसा उड़े महरुकर जी ने कहा आगे भी जिन्दा रहेगा और उनकी विशार धारा के अनुयाईयों की तंख्या निरन तर बढ़ती रहेगी और मुझे लगता है कि हमारे देश के विद्वानों को साबरकर पर अधिक से अधिक रिसर्च करने की आवश्यक्ता है अधिकारी की विरास्त के साथ कियेगे गलप को सही करने का केवल और केवल यही तरीका है और कोई दूसरा तरीका नहीं है हमारे लिए साबरकर विशार है भारत के साहथ का हमारे लिए सावरकर विशार है भारत के सम्मान का भारत के स्वाहिमान का सावरकर विशार है हमारे सामर्थ का सावरकर विशार है सैयम का और सावरकर विशार है भारत के सनातन का वह सनातन जो नितनूतन है और शिर्पुरातन है आज के इस कारकम में हमारे सरदेश तरतंग चालग जी यहां पर मौजूद है और मैं समझता हूं कि हम में से जतने लोग यहां मौजूद हैं सावरकर जी के बारे में उन से जारा ध्यन और किसी का नहीं हो तकता विस्तार पुर्वक सावरकर जी के बारे में उनका विशार हम सबको सुनने को मिलेगा और आगे का मारदर्शन भी तरदेशतरतंग चालग जी का हम सभी को प्राप्त होगा इनी सब्दों के साथ मैं पुना हैं उरे महुरकर जी को चुराईव पंडिक जी को अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूँ और साथी साथ हमारे कपीश जी जीनों ने इसका प्रकाशन किया है उनको भी मैं बढ़ाई देता हूँ और धन्यवाद भी देता हूँ धन्यवाद